नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों, स्वागत है आप सबका SainikPathshala में। आज का ये वीडियो बेहद महत्वपूर्ण है, जीवन प्रमाण पत्र से जुड़ा हुआ वीडियो है और साथ ही साथ OROP के तीसरे किस्त से भी जुड़ा हुआ वीडियो है, जैसे आप बोर्ड पर देख पा रहे हैं दोस्तों। तो आगे बढ़ेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, एक पूर्व सैनिक होने के नाते, एक रिटायर्ड फौजी क्लर्क होने के नाते मेरी कोशिश रहती है कि आप तक डॉक्यूमेंटेशन से जुड़े हुए, आपके फायदे से जुड़े हुए जानकारियाँ पहुंचाऊं, चाहे वो एमएससीपी से जुड़ा हुआ मुद्दा हो, चाहे सर्कुलर 568 का मुद्दा हो, चाहे और भी जो डॉक्यूमेंटेशन से जुड़े हुए चीजें हैं उनकी जानकारी आप तक मैं पहुँचाने की कोशिश करता हूँ, जिससे आप आपके होने वाले नुकसान से बच सकें। तो दोस्तों, इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए कई सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं कि कई सारे पेंशनर्स वीडियोस देखने के बाद जागे हैं, उन्होंने कार्रवाइयाँ की है और उनके जो बकाये थे पुराने वो उनको मिले भी हैं। तो दोस्तों, चैनल के साथ आप जुड़े रहिए, मेरी ये मुहिम जारी रहेगी। तो अगर आप पहली बार चैनल में विजिट कर रहे हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए, आपसे जुड़ी हुई भरोसेमंद जानकारियों को पाते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों आज की जानकारियों की ओर। जैसे आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले जीवन प्रमाण पत्र भर दिया डिजिटली, लेकिन क्या आपने स्पर्श में उसका स्टेटस चेक किया? दोस्तों, आज के डेट में कई सारे पेंशनर्स जीवन प्रमाण ऐप का इस्तेमाल करके लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट कर रहे हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है, बहुत पॉजिटिव बात है कि आप जागरूक हो रहे हैं, आप डिजिटल चीजें भी सीख रहे हैं। लेकिन ऐसे में आपने सबमिशन तो कर दिया, लेकिन आगे वो स्पर्श में अपडेट हुआ या नहीं हुआ उसको चेक करना भी आपको आना चाहिए। बहुत आसान तरीका है, आप आसानी से चेक कर सकते हैं कि आपने सबमिशन तो कर दिया लेकिन आगे वो अपडेट हुआ कि नहीं, उसको कैसे चेक करें। चलिए मैं आपको लाइव दिखाता हूँ कंप्यूटर के स्क्रीन में ले जाकर के उसको आपने कैसे चेक करना है। अगर आपका अपडेट हुआ है तो कैसे दिखाएगा, क्या डेट उसमें होगा, और अगर आपका अपडेट नहीं हुआ है तो क्या उसमें होगा। तो चलिए उसको लाइव देख लेते हैं।
अब दोस्तों हम हैं स्पर्श पोर्टल में, आप जैसे देख पा रहे हैं principal controller of defence accounts का स्पर्श पोर्टल को जैसे हम क्लिक करते हैं ये वाला पेज खुलता है और यहाँ पर अलर्ट दिखाता है। अब आप अगर अलर्ट के ओके को क्लिक करेंगे तो आप लॉगिन वाले ऑप्शन में आगे बढ़ जाएँगे, लेकिन हमने उधर नहीं जाना, हमने जाना क्लिक here वाला जो ऑप्शन आप देख पा रहे हैं, to know your identification oblique life certificate oblique migration status click here, उसमें क्लिक करते हैं तो आपके पास ऑप्शन खुल जाएगा दोस्तों ये वाला, जिसमें आपको यूनिक आइडेंटिफायर, यूनिक आइडेंटिफायर करके दो ऑप्शन फिलअप करने हैं। ये जो ऑप्शन है यहाँ पर आपने फिलअप करने हैं दोनों ऑप्शन में, और उसके बाद फिर आपको ये कैप्चा जो इमेज वेरिफिकेशन करके सर्च में क्लिक करना है, आपका आइडेंटिफिकेशन का लाइफ सर्टिफिकेट का पूरा स्टेटस यहाँ निकल के आ जाएगा इस जगह पर, जो आपको आगे मैं दिखाऊँगा। अब दोस्तों जैसे आप यूनिक आइडेंटिफायर में क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आएँगे, बैंक अकाउंट नंबर आप वो भी डाल सकते हैं यहाँ पर, पर्सनल नंबर यानी कि आर्मी नेवी एयरफोर्स नंबर वो भी डाल सकते हैं, स्पर्श का PPO नंबर भी डाल सकते हैं या ई PPO नंबर भी डाल सकते हैं।
और दोस्तों आपको मैं अभी लाइव दिखाता हूँ। जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ बैंक अकाउंट नंबर मैंने सिलेक्ट किया और एक पेंशनर का मैं बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर डालता हूँ। अब बैंक अकाउंट नंबर इनका डालने के बाद दोस्तों आगे दूसरा आइडेंटिफिक आइडेंटिफायर सिलेक्ट किया। अब यहाँ बैंक अकाउंट नंबर नहीं सिलेक्ट करना है, दूसरा कुछ करना है, कुछ भी कर सकते हैं। मैं आपको स्पर्श PPO नंबर सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर दूसरे ऑप्शन में स्पर्श का PPO नंबर डाल के आगे बढ़ता हूँ। आपने एक बार बैंक अकाउंट नंबर सिलेक्ट किया तो दूसरे वाले में आपको दूसरा ही सिलेक्ट करना पड़ेगा। आप पर्सनल नंबर भी ले सकते हैं, आप बैंक अकाउंट नंबर के बजाय दूसरा कुछ भी ले सकते हैं। आगे फिर इमेज वेरिफिकेशन मैंने किया, यहाँ पर टाइप किया, फिर सर्च में जैसे मैंने क्लिक किया दोस्तों, अब मैंने सर्च किया। अब ये वो पेंशनर थे जिनका मैंने खुद ही कल जीवन प्रमाण से लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट किया था कल। अब देखिए दोस्तों, इनका पूरा डिटेल्स यहाँ आ गया, ओरिजिनल PPO नंबर से लेके उनका आधार नंबर से लेके पैन नंबर अपडेट है नहीं, सब कुछ आ गया। अब यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, आइडेंटिफिकेशन ड्यू डेट मैंने कल सबमिट किया था तो आज ये स्पर्श में अपडेट नहीं हुआ है। देखिए ड्यू डेट 30 नवंबर 2023 का है, जबकि ये 2024 में अपडेट हो जाना चाहिए था। तो ये चीज़ आपने चेक करना है, आपका 2024 हो गया। अब मैं आपको दूसरा एक पेंशनर का जिनका मैंने 1 नवंबर को लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट किया था उनका करके दिखाता हूं। उनका डिटेल्स मैंने डाला और कैप्चा वेरिफिकेशन करता हूं। कैप्चा वेरिफिकेशन करके सर्च में जैसे मैंने क्लिक किया, अब दोस्तों आगे मैं आपको दिखाता हूं कि उन पेंशनर का जिनका मैंने 1 नवंबर को लाइफ सर्टिफिकेट सबमिट किया था, देखिए 30 नवंबर 2024, यानी कि इनका लाइफ सर्टिफिकेट एक्सेप्ट हो चुका है, स्पर्श के अंदर अपडेट हो चुका है। तो इस तरीके से आपने भी यही चीज़ चेक करना है और स्पर्श का पोर्टल में जा करके जो पेज मैंने दिखाया था उस पेज में इस ऑप्शन में जाना है और इस ऑप्शन में जाके दोनों डिटेल्स भर के आपने लाइफ सर्टिफिकेट का स्टेटस चेक करना है।
तो दोस्तों आप सबने देखा कि आपने सबमिशन तो कर दिया, लेकिन इस तरीके से आप चेक भी जरूर करें कि आपका स्पर्श में लाइफ सर्टिफिकेट अपडेट हुआ या नहीं हुआ। चलिए आगे बढ़ते अगली जानकारी की ओर दोस्तों। वाह, एक पेंशनर की पेंशन 5700 से बढ़कर 35000 हो गया। कैसे? ये एक बहुत देखने में आपको सुनने में अचंभित लग रहा होगा कि 5700 से अचानक से पेंशन बढ़ के 35000 कैसे हो सकता है, लेकिन ये सही मायने में हुआ है। दोस्तों हिमाचल प्रदेश की ये जानकारी है, हिमाचल प्रदेश की ये खबर है जो ये सामने आप देख पा रहे हैं। अब ये जो जानकारी है ये एनपीएस से ओपीएस में जब सरकार ने बदलाव कर दिया पेंशनर का पेंशन का स्टेटस, तो उनका जब पेंशन 5700 एनपीएस स्कीम में मिल रहा था वो पेंशन बढ़ करके 35000 हो गया है। तो दोस्तों ये अब आपको पता चल गया कि पेंशनर्स जो हैं, कर्मचारी जो हैं, एनपीएस से बदल करके ओपीएस की मांग क्यों कर रहे हैं, क्योंकि बुढ़ापे में जो पेंशन होता है वो सहारा होता है और ऐसे में अगर एनपीएस में रहे तो पेंशनर्स को कितना घाटा होता है, आपने इस जानकारी से, इस खबर से आपने एक अंदाजा लगा लिया होगा।
तो दोस्तों कहीं ना कहीं अब एनपीएस को बदलकर ओपीएस में करने के लिए मांग उठ रही है, कई सारे धरना प्रदर्शन वगैरह चल रहे हैं और सरकार ने भी एक कमेटी बना के रखी हुई है कि पेंशन सिस्टम में सुधार के लिए एक कमेटी बना के रखी हुई है जिसका काम चल रहा है और खूब संभव इलेक्शन से पहले पहले शायद कुछ ना कुछ उस कमेटी की तरफ से रिकमेंडेशन सामने आए और सरकार भी पेंशन सिस्टम में कुछ ना कुछ बदलाव करेगी, चाहे एनपीएस से पूरा ओपीएस ना करे लेकिन कुछ ना कुछ बीच का रास्ता निकलने की सुगबुगाहट चल रही है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगली जानकारी की ओर। खुशखबरी, OROP का तीसरा किस्त आया खाते में। जी हां दोस्तों, कल मेरे एक वीडियो में दो पेंशनर ने, दो व्यूअर ने कमेंट किया। अब दोस्तों आपको कमेंट भी दिखाऊंगा, उसके बाद मैंने उनसे संपर्क किया व्हाट्सएप में। अब देखिए ये जो कमेंट, कमेंट आप देख पा रहे हैं नटराज हिरेमत जी का है। नटराज हिरेमत जी ने ये बोला है, Indian Bank has credited the third instalment of OROP today. ये कल की मैसेज है। उसके बाद अगला मैसेज आप देखिए, सर्जेंट यदुनंदन सिंह रिटायर्ड, उन्होंने लिखा है, sir I have received my OROP two arrear third instalment same as previous. आगे वो भी इंडियन बैंक की ही बात करते हैं। तो दोस्तों इनसे मैंने जब व्हाट्सएप में संपर्क किया और उनको बोला कि आपका स्क्रीनशॉट भेजिए जो आपको अमाउंट क्रेडिट हुआ है, मैसेज आया है, तो उन्होंने मुझे भेजा। दोस्तों ये देखिए, ये योर अकाउंट फलाना फलाना आप देख पा रहे हैं, तीस हजार दो सौ छियालीस रुपए टोटल बैलेंस। आगे सात नवंबर 2023 को इंडियन बैंक की तरफ से ये जानकारी दी गई है जो उनके अकाउंट में क्रेडिट हुआ है। और अगला मैसेज जो है देखिए, योर अकाउंट फलाना इज क्रेडिटेड बाय रुपीज अट्ठाईस हजार एक सौ चौदह रुपए, total balance so and so on सात नवंबर 2023 इंडियन बैंक। दोनों पेंशनर्स को इंडियन बैंक की तरफ से थर्ड इंस्टॉलमेंट मिला है। अब मेरी आपसे गुजारिश है दोस्तों कि आप अगर इंडियन बैंक के हैं या और भी किसी बैंक के हैं, आपको भी अगर आपका थर्ड इंस्टॉलमेंट मिला है तो आप इस वीडियो में कमेंट करके उसकी जानकारी जरूर दें ताकि बाकी पेंशनर्स को भी इसका पता चल सके। अब दोस्तों इससे जुड़े हुए किस बैंक ने दिया आपको पता चल गया। अभी फिलहाल इंडियन बैंक की तरफ से जानकारी आई है कि उनके पेंशनर्स को थर्ड इंस्टॉलमेंट मिल चुका है। और दोस्तों कितना अमाउंट मिला यह भी आपको पता चल गया होगा। दूसरा इंस्टॉलमेंट में जितना अमाउंट मिला था, तीसरा इंस्टॉलमेंट यानी कि तीसरा किस्त भी उतना ही मिला है, जो जानकारी इंडियन बैंक के पेंशनर ने दी है। दोस्तों आपको कब मिलेगा? अब दोस्तों ये इंडियन बैंक के जो पेंशनर है उन्होंने जानकारी दी है, अभी तक स्पर्श की तरफ से क्रेडिट किया गया हो ऐसी जानकारी नहीं सामने आई है और बाकी सीपीपीसी की भी जानकारी सामने नहीं आई है। तो खूब संभव अगर इंडियन बैंक ने रिलीज कर दिया तो बाकी बैंक्स या स्पर्श भी बहुत जल्दी क्रेडिट करना शुरू कर देगा, ऐसी आशाएं हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इन्हीं जानकारियों को लेकर आया था। आगे और कोई जानकारी दायक आपसे सरोकार रखने वाला विषय लेकर मैं फिर से हाजिर हो जाऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।